दोस्तों, ये जो Ayushman Card है ये हमने ऑनलाइन प्रोसेस से खुद से ही अप्लाई करके बनाया हुआ है। आप भी अपना जो कार्ड है वो खुद से ऑनलाइन आकर के बना सकते हो। इसके लिए गवर्नमेंट ने एक नया पोर्टल लाया है जहां पर आप आधार के जरिए अपनी जो केवाईसी है वो कर सकते हो। केवाईसी करते ही आपका जो कार्ड है वो जनरेट हो जाएगा और सरकार की तरफ से जो हर साल ₹5 लाख रुपए तक का मुफ्त ट्रीटमेंट की फैसिलिटी दी जाती है उसका जो लाभ है आप ले सकते हो। अभी आप अपना कार्ड, अपने फैमिली मेम्बर का जो कार्ड है वो जनरेट कर सकते हो। सबसे पहले तो आप सभी को PMJAY dot G O V dot in जिसका ऑफिशियल पोर्टल है, आपको इसी पे आना है। इसका जो लिंक है हमने आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे रखा है। अब यहाँ पर खुद से अगर आप कार्ड बनाना चाहते हो तो आपको ऊपर की तरफ एक ऑप्शन देखने को मिलेगा I am eligible का। इस लिंक पे अगर आप क्लिक करोगे तो आप सभी के सामने खुद से ई के वाई सी करने का जो पेज है वो आ जाता है, जहां पर आप देखोगे कि ये जो पोर्टल है पहले ऑपरेटर्स के लिए अवेलेबल होता था, वही कार्ड बना पाते थे, लेकिन अभी आप एक बेनिफिशरी अगर हो तो खुद से अपना जो कार्ड है आप बना सकते हो, किसी अदर पर्सन की आपको ज़रूरत नहीं होगी। यहाँ पर आप देखोगे कि कोई भी फैमिली मेम्बर का जो नाम है अगर छूटा गया है तो वो आप जोड़ सकते हो, कार्ड के साथ में आधार अपना जोड़ सकते हो। तो यहाँ पर हम इस वीडियो में जैसे कि देखने वाले हैं कि खुद से अपना कार्ड कैसे बनाना है, तो आपको बेनिफिशरी की टैब पे ही क्लिक करना है और अपना जो मोबाइल नंबर है यहाँ पर हमें इंटर करना है और वेरीफाई की टैब पे आप क्लिक करोगे, आपके मोबाइल फ़ोन पर एक ओटीपी आएगा, वो ओटीपी आपको यहाँ पर दर्ज करना है और कैप्चा कोड जैसा आपको दिखाया जाता है सेम वैसे ही यहाँ पर आपको इंटर करना है। देन आपको यहाँ पर लॉगिन की टैब पे क्लिक करना है। सभी को स्कीम के सेक्शन में आना है। यहाँ पर PMJAY वाला जो ऑप्शन दिखता है इसको आपको चूज करना है। अपनी जो स्टेट है यहाँ पर लिस्ट पूरी दी गई है, आपको सिलेक्शन करना है और देन आप सभी को सब स्कीम के सेक्शन में आना है। आयुष्मान भारत योजना के अंदर कई सारे कैटेगरीज के जो बेनिफिशरी हैं वो लाभ उठा सकते हैं। जैसे कि अभी रिसेंटली बजट के अंदर गवर्नमेंट ने ये कहा था कि आशा, इसी के साथ में आंगनबाड़ी जो वर्कर है वो भी अपना जो हेल्थ कार्ड है वो बना सकते हैं। यहाँ पर अभी ऑप्शन आ चुके हैं। अगर आपके पास में श्रमिक कार्ड है तब भी आप अपना जो हेल्थ कार्ड है वो बना सकते हो। इसी के साथ में कई सारी अन्य कैटेगरीज दी गई हैं। नीचे की तरफ अगर आप देखोगे तो आपके पास में अगर राशन कार्ड मौजूद है, अंत्योदय अन्न योजना का राशन कार्ड है या फिर परिवार में छः से ज़्यादा सदस्य हैं तो वो लोग भी यहाँ पर कार्ड को बना सकते हैं। तो यहाँ पर अगर आप किन्हीं अन्य कैटेगरीज से आते हो तो आपको अलग-अलग जो ऑप्शन दिखाए गए हैं इन पे आपको क्लिक करना है। बाकी के अदर जितने भी यूज़र हैं कार्ड को बनाने के लिए PMJAY वाला जो ऑप्शन यहाँ पर आपको दिखता है इस पे आपको क्लिक करना है। देन आप सभी को अपना जो डिस्ट्रिक्ट है यहाँ पर इस लिस्ट में से सिलेक्शन कर लेना है। आप चाहो तो अपना जो कार्ड है वो फैमिली आईडी अगर आपको पता है तो उसके जरिए बना सकते हो। इसी के साथ में आधार नंबर का ऑप्शन दिया गया है और नेम के जरिए भी आप अपना जो कार्ड है वो बना सकते हो। इसी के साथ में अगर आपको ये देखना है कि आपके परिवार के कितने सदस्य हैं जिनका कार्ड बन सकता है तो यहाँ पर लोकेशन का भी ऑप्शन दिया गया है, जिसमें कि आप शहरी क्षेत्र से हो या फिर आप ग्रामीण क्षेत्र से हो तो यहाँ पर आकर के आप अपनी जो डिटेल्स हैं चेक कर सकते हो। पूरी की पूरी लिस्ट आप डाउनलोड कर सकते हो कि कितने लोगों का कार्ड बन सकता है। तो यहाँ पर जैसे कि हम आधार के जरिए कार्ड बनाना चाहते हैं तो आधार नंबर का जो ऑप्शन है इसको हम सेलेक्ट करेंगे।
अपना जो 12 डिजिट का आधार नंबर है उसको हम इंटर करेंगे। तो यहाँ पर जैसे ही हमने सर्च के ऑप्शन पे क्लिक किया है तो यहाँ पर आप देखोगे कि हमारे जो रिकॉर्ड्स हैं वो फाउंड हो चुके हैं। यहाँ पर आप देखोगे कि हमारा नेम तो आ ही गया है, इसके साथ में परिवार के जितने अन्य सदस्य हैं उनके भी नेम यहाँ पर दिखाए गए हैं, जो कि इस योजना के अंदर ये लोग भी कार्ड अपना बनवा सकते हैं। यहाँ पर हमारी जो फैमिली आईडी है वो भी आपको दिखाई गई है। यहाँ पर आप देखोगे कि आयुष्मान भारत योजना का जिन लोगों का कार्ड बन चुका है यहाँ पर अप्रूव्ड मेंशन किया गया है। साथ ही में डाउनलोड का जो आइकन है यहाँ पर दिख रहा है। बाकी जिसका कार्ड नहीं बना हुआ, जैसे कि नॉट जनरेटेड यहाँ पर मेंशन किया गया है, ये जो कार्ड है आप खुद से ही बना सकते हो। अब यहाँ पर अगर आपका जो नेम है वो नहीं दिखाई देता है, किसी का भी नेम छूटा हुआ है, तो वो नेम आप जुड़वा सकते हो। इसका जो वीडियो है हमने इससे पहले बनाया हुआ था, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में अगर आप चेक करोगे तो वो हमने लिंक दे रखा है, जिस पर क्लिक करके आप देख सकते हो किस तरीके से यहाँ पर अगर आपको नेम नहीं शो होता है तो उसको कैसे आपको जोड़ना है। तो ये कार्ड बनाने के लिए आप सभी को एक्शन के सेक्शन में यहाँ पर उसी के आगे जो आइकन दिखाया गया इस पर आपको क्लिक करना है और यहाँ पर आपको वेरीफाई की टैब पे क्लिक करना है। कंसेंट आएगा जिसको आपको रीड करना है, यस करना है और अलाउ की टैब पे आपको क्लिक कर देना है। और यहाँ पर ऑथेंटिकेशन मोड के सेक्शन में कई सारे ऑप्शन आते हैं, तो हमारे पास कोई बायोमेट्रिक डिवाइस है नहीं, तो यहाँ पर ओटीपी का जो ऑप्शन है इसको हम चूज करेंगे। तो अब आप देखोगे कि हमारे आधार कार्ड से जो भी हमारा मोबाइल नंबर लिंक है उस पर एक वन टाइम पासवर्ड सेंड किया गया है। तो यहाँ पर आपके फ़ोन पर दोनों ही ओटीपी आ चुके हैं, जिनको आपको यहाँ पर एंटर करना है और ऑथेंटिकेट की टैब पे आपको क्लिक करना है। तो इस तरीके से आप देखोगे कि हमारा जो वेरिफिकेशन है वो हो चुका है। हमारे सामने ई के वाई सी का जो पेज है वो आ चुका है। अब यहाँ पर कार्ड को बनाने के लिए आपको ई के वाई सी करने की ज़रूरत है, जिसको करने के लिए आप सभी को ई के वाई सी के मोड के सेक्शन में आधार ओ टी पी का जो ऑप्शन है इसे आपको चूज़ करना है और यहाँ पर आपको वेरीफाई की टैब पे क्लिक करना है। कंसेंट आएगा, इसको आपको रीड करना है, यस के ऑप्शन पे क्लिक करना है, अलाउ करना है। तो अगेन आप सभी के मोबाइल फ़ोन पर एक ओटीपी आएगा, तो ओटीपी को दर्ज करते ही ये जो पेज है ऑटोमेटिक रिफ्रेश होता है और आप सभी के सामने आपके आधार कार्ड से जो रिकॉर्ड्स हैं वो फेच होकर के आ जाते हैं। गवर्नमेंट ने यहाँ पर एक मैचिंग स्कोर का ऑप्शन दिया है, जिसमें कि यहाँ पर जेन्युइन जो पर्सन होगा जिसकी जो डिटेल है वो एग्जैक्टली मैच करती होंगी, तो यहाँ पर उसका जो कार्ड है वो जल्दी से अप्रूव हो जाएगा। आप देखोगे कि इमीडिएट अप्लाई करते ही आपका जो कार्ड है वो मिल जाएगा। लेकिन कोई भी ऐसा व्यक्ति है जिसका जो मैचिंग स्कोर है वो अच्छा नहीं है तो वो जो है मैनुअली रिव्यू किया जाएगा कि वही व्यक्ति का कार्ड है। आपको यहाँ पर फोटो को कैप्चर करने का जो ऑप्शन दिखाया गया है, जिस पे क्लिक करके जो लाभार्थी है उसका जो फोटो है आपको कैप्चर करना है कुछ इस तरीके से, और प्रोसीड की टैब पे आपको क्लिक करना है। देन आप नीचे की तरफ आओगे तो कुछ एडिशनल डिटेल आप सभी की मांगी जाते हैं, जिसमें कि यहाँ पर इस कार्ड के साथ में आप अपना जो मोबाइल नंबर है वो जोड़ना चाहते हो, तो बिल्कुल जाहिर सी बात हम जोड़ना चाहते हैं। इस ऑप्शन पे क्लिक करेंगे, वेरीफाई की टैब पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आप देखोगे कि हमारे फोन पर एक ओटीपी गया है, वो ओटीपी यहाँ पर आपको दर्ज करना है। फैमिली का जो हेड है उससे आपका क्या रिलेशन है, कई सारी कैटेगरीज आपको दिखाई गई हैं, आपको अपने अकॉर्डिंग सिलेक्शन करना है। देन आप सभी को अपने एरिया का जो पिन कोड है यहाँ पर फिल करना है, सबमिट के ऑप्शन पे क्लिक करना है।
तो इस तरीके से आप देखोगे कि हमारी जो केवाईसी है वो सक्सेसफुली हो चुकी है, हमारा जो कार्ड है वो जनरेट हो चुका है। आप सभी को कार्ड को अब डाउनलोड करने के लिए और सेम उसी तरीके से पोर्टल पर आकर के अपनी जो फैमिली रिकॉर्ड्स है उनको फेच करना है। तो अब यहाँ पर फैमिली का जो मेंबर है जिसका हमने हेल्थ कार्ड बनाया है, यहाँ पर आप देखोगे कि उसकी जो केवाईसी है वो हो चुकी है। यहाँ पर कार्ड भी अप्रूव हो चुका है, यहाँ पर अप्रूवेड इस तरीके से मेंशन किया जाता है। इसी के साथ में कार्ड को डाउनलोड करने का जो ऑप्शन है वो भी यहाँ पर आ चुका है। तो यहाँ पर इस आइकन पे हम क्लिक करेंगे। देन आप सभी को कार्ड को डाउनलोड करने के लिए यहाँ पर कंसर्न पेज में यस के ऑप्शन पे क्लिक करना है, अलाउ के ऑप्शन पे क्लिक करना है। आपके फ़ोन पर सेम उसी तरीके से ओटीपी जाएगा, आपको दोनों ओटीपी यहाँ पर दर्ज करना है, ऑथेंटिकेट के ऑप्शन पे क्लिक करना है। इस तरीके से आप देखोगे कि हमारा जो ऑथेंटिकेशन है वो हो चुका है, हम डाउनलोड सेक्शन में आ चुके हैं। तो जो हमने अभी कार्ड बनाया था यहाँ पर हम इस पर क्लिक करेंगे। यहाँ पर आप देखोगे कि ये जो कार्ड है दिखाया गया, इसका पूरा लेटर आपको मिल जाता है, जिसमें कि 5 लाख रुपए तक का मुफ्त ट्रीटमेंट की जो फैसिलिटी है इसका लाभ आप ले सकते हो। यहाँ पर कई सारे गवर्नमेंट हॉस्पिटल हैं, इसी के साथ में बहुत सारे प्राइवेट हॉस्पिटल हैं जो कि आपके घर के आसपास में मिल जाएंगे, जहाँ पर इस कार्ड के जरिए आप पूरी तरीके से कैशलेस प्रोसेस से ट्रीटमेंट करा सकते हैं। ये जो कार्ड है इसकी खास बात यह है कि इस कार्ड पर पुराने भी जितने भी आपकी बीमारियां हैं एग्जिस्टिंग, उनका भी ट्रीटमेंट हो सकता है। तो इस कार्ड के जरिए कहां कहां पर ट्रीटमेंट हो सकता है अगर आपको जानना है तो इससे पहले हमने एक वीडियो बना रखा है, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आप देखोगे तो वहां पर लिंक दे रखा है, जिसमें कि आपकी जो बीमारी है उसके अकॉर्डिंग आप चेक कर सकते हो कि किस किस हॉस्पिटल के अंदर ट्रीटमेंट हो सकता है। अब यहाँ पर अगर आपका जो नेम है पहले से नहीं जुड़ा हुआ है तो कई सारी कैटेगरीज में नाम आप खुद से ही जोड़ सकते हो। तो अगर आप उसके बारे में जानना चाहते हो तो हमने एक वीडियो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे रखा, क्लिक करोगे तो उसके बारे में हमने डिटेल में उसका डिस्कशन कर रखा है। और ये जो वीडियो है आप लोग अपने फ्रेंड और फैमिली में शेयर करना, जिससे कि जिन लोगों ने अभी तक अपना जो कार्ड है वो नहीं बनाया वो अपना कार्ड बना सकेंगे। और आप सभी के मन में कोई भी सवाल है, किसी भी तरीके का सुझाव, तो आप मुझे कमेंट में लिख करके बताना। बाकी हम मिलते हैं अपने एक नए वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय, जय हिंद।